तो 2014 में एक मूवी आई थी जिसका नाम था एक विलन। वो मूवी थिएटर्स में बहुत चली और लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई। इतने सालों के बाद भी जब वो टीवी पे अभी आती है फ़िल्म, तब भी लोग बहुत देखते हैं और अभी भी लोग उसे पसंद करते हैं। मेरी बात करूँ तो मैंने भी वो फ़िल्म बहुत बार देखी है, लेकिन कभी बोर फील नहीं हुआ। उस फ़िल्म की खास बात यह थी कि उसकी स्टोरी प्रेजेंट, उसके एक से बढ़कर एक गाने, उसके अंदर के एक्टर्स और उनकी phenomenal performance and specially Riteish Deshmukh. तो इतने सालों के बाद उस फ़िल्म का सीक्वल आ रहा है इसी मंथ में। जब इस फ़िल्म को अनाउंस किया था, तब लोग इसके लिए एक्साइटेड थे, लेकिन जब इसकी कास्ट रिवील हुई, तब लोग थोड़े फीके पड़ गए। लेकिन अब जब इसका trailer आया है तो वापस लोगों में गर्मी जाग गई है, क्योंकि ये जो trailer आया है, वो सच में बहुत बढ़िया है। इसमें जो फाइटिंग सीन्स दिखा है, वो भी मस्त लग रहे हैं और इसके बैकग्राउंड में जो सॉन्ग प्रेजेंट किया है, वो तो अलग ही सुकून दे रहा है। स्टोरी के बारे में एक बेसिक नॉलेज तो पता लग जाता है trailer देख के, लेकिन फिर भी एक सस्पेंस तो अभी भी है कि इसका, इस मूवी में विलन कौन है, क्योंकि जिस तरह से trailer में हमें दिखाया है, हर कोई विलन ही लग रहा है। तो ये ज़रूर एक सस्पेंस होगा फ़िल्म में, जैसा लग रहा है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि हमें सभी के सभी विलन दिखाए और फ़िल्म के आखिर में विलन कोई और ही निकले। तो trailer देख के मूवी के लिए हाइप तो ज़रूर बन रही है। लग रहा है ये कि ये नेक्स्ट लेवल पे हो सकती है। मोहित सूरी की ये फ़िल्म है तो इसके अंदर की स्टोरी और गाने, इसके ऊपर बिल्कुल आप शक नहीं कर सकते, ये तो बेस्ट ही होंगे। अगर इसकी कास्ट की बात की जाए तो एक तरफ है जॉन, जिनकी फ़िल्म जब भी आती है तब लोगों को ज़रूर पसंद आती है और वो अपनी हर फ़िल्म में अपना बेस्ट देते हैं, जो लोगों को बहुत पसंद आता है। और दूसरी तरफ है अर्जुन कपूर, जिनके हाल फ़िलहाल में कुछ मूवीज़ ज़रूर लोगों को पसंद नहीं आ रही है, लेकिन हमने उनकी गुंडे, इशकज़ादे और संदीप और पिंकी फरार जैसी उनकी कुछ मूवीज़ देखी है जिनमें उसकी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है। अगर इस फिल्म के कुछ वीक पॉइंट लग रहे हैं तो वो है इस फिल्म के एक्ट्रेसेस, क्योंकि जिस तरीके के सीन इस trailer में दिखाए गए, अगर सोचो trailer में इतना दिखाया तो मूवी में क्या होगा। ये सब देख के डेफिनेटली ये तो कह सकते हैं कि ये एक फैमिली फिल्म नहीं हो सकती, क्योंकि ऐसे सीन आप फैमिली के साथ तो बिल्कुल नहीं देख सकते। तो देखो trailer मस्त था, अगर इसकी स्टोरी और गाने अच्छे हो तो डेफिनेटली ये फिल्म ज़रूर चलेगी। ओवरऑल बात करें तो इस मूवी के लिए मैं ज़रूर एक्साइटेड हूँ और ये मूवी मैं ज़रूर देखूँगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।